तो ये देख लीजिए, ये इसी गांव के एक स्थानीय शख्स हैं जो अभी नीचे उतर चुके हैं और हम भी चलेंगे। हाँ, हम भी चलेंगे नीचे। तो आइए दोस्तों, अब हम चलते हैं नीचे और बड़ी सावधानी पूर्वक हम नीचे चलेंगे। लोग बाग ऊपर से देख रहे हैं और इस वक्त हम नीचे हैं। यहाँ से तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आर के निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ चौबीस में। दोस्तों बता दें कि आज हम आप लोगों को एक बड़ी हैरत अंगेज खबर से रूबरू करवाने वाले हैं। बता दें कि आज हम prayagraj के घूरपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत देवरिया नामक गांव में मौजूद है। दोस्तों यहाँ पर जो हैरत अंगेज मामला आया है प्रकाश में, वो ऐसा है कि इस गांव में आप देख पा रहे होंगे कि ये सामने जो है कुछ मकान बने हुए हैं। मकान के बिल्कुल ठीक सामने आप देखेंगे तो काफी बड़े परिक्षेत्र में जो जमीन है वो जमींदोज हो गई है, यानी कि गुफा टाइप में बन गई है। इसका क्या रहस्य है, अभी यहाँ के बड़े बुजुर्गों से जानने का प्रयास करेंगे। बता दें कि जैसे ही यह मामला प्रकाश में आता है, तमाम ग्रामीण यहाँ पर इकट्ठा हो गए हैं और साथ ही बता दें कि जिनका मकान उस जमींदोज वाले स्थान के सामने है, उन लोगों में डर और भय व्याप्त है। कहीं ना कहीं ना कहीं लोग डरे सहमे हैं कि जिस तरह से यह काफ़ी गहरा जमींदोज हो गया है, यानी कि भूमि जमींदोज हो गई है, आने वाले समय में हो सकता है कोई बड़ी घटना ना हो जाए या फिर मकान क्षतिग्रस्त ना हो जाए या फिर मकान जमींदोज ना हो जाए। कुछ बड़े बुजुर्ग हैं, आइए इनसे जानने का प्रयास करते हैं कि दरअसल क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो भारतीय पुरातत्व विभाग से भी जुड़ा रहा है यह गांव। इसके बगल में ही आप देखेंगे तो भगवान बुद्ध के तमाम अवशेष यहाँ पर मिलते हैं और साथ ही ऐसा बताया जाता है कि आज से लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व का इतिहास यहाँ का रहा है। आज से लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व, यानी कि भगवान बुद्ध की तमाम प्रतिमाएं और साथ ही उनका स्तूप भी यहाँ बगल में है, जिसको किस नाम से जानते हैं, सुजावन देवता।
सुजावन सुजावन देवता सुजावन
और नहीं, वो जो वहाँ पर जमी पलटी हुई भीटा भीटा गढ़वा है।
मंदिर गढ़वा
दोस्तों भीटा गढ़वा में आप देखेंगे कि काफी बड़ी परिक्षेत्र में, यानी कि चार से पाँच किलोमीटर के अंतराल में भगवान बुद्ध के तमाम अवशेष पाए जाते हैं। ऐसे में यह गांव भी उसी इतिहास से जुड़ा हुआ है। आइए जानते हैं कि दरअसल क्या कुछ मामला है और अभी उस गड्ढे का भी अवलोकन करवाएंगे जो बड़े परिक्षेत्र में जमींदोज हो गया है। क्या नाम हुआ चाचा?
इंद्रपाल निषाद।
ये बताइए, पहली बात तो ये घोरपुर थाना अंतर्गत ये देवरिया गांव है, क्या कुछ मामला है जिसके चलते आज हमें बुलाया गया?
हाँ, देवरिया गांव है। यहाँ इस बुलाया गया, यहाँ एक ही तीन चक्कर हो गया। बड़ा बहुत लंबा गढ़वा है ये।
हम्म
हाँ, अब इसमें क्या है क्या नहीं भगवान जाने। हाँ,
अच्छा, ये कब हुआ है, कैसे पता चला आप लोगों को?
बता रहा।
ये पता चला है यहाँ पे ईंटा धरा है, तो सुबह आज पता चला कि थोड़ा सा मौन भवा तो उसी बस गड्ढा मूंदा गया, तो उसमें बांस डाला और बांस चला गया अंदर पूरा।
हाँ, पूरा ये आपका ही मकान है?
हाँ, हमारा मकान है।
अच्छा, जब से ये गड्ढा हुआ है तो कैसा कैसा खतरा यहाँ पर दिखाई दे रहा है?
हाँ,
जैसे कि ये दीवारें भी चीरा गई हैं, ये
दीवार मतलब दीवार फट गई है इसकर।
किसी को सूचना दिया आप लोगों ने?
हम सोचना नहीं दिया, आज जानकारी नहीं हुआ है।
हाँ जान।
हाँ,
अच्छा, किसी भी तरह कोई जान मान की हानि तो नहीं हुई?
नहीं नहीं, कोई नहीं हुई, कोई दिक्कत नहीं हुई।
कोई दिक्कत नहीं हुई अभी तक?
लेकिन किसी खतरा तो है गिरने की,
हाँ, इधर है, क्या कह रहे हैं?
तीसरा बार हो चुका है, तीसरा बार गढ़वा।
किसी की खतरा है गिरने के, बच्चे उच्चे यहाँ गड्ढा नहीं पटेगा तो गिर जाएंगे।
हम्म, क्या कह रहे हैं चाचा? ये तीसरे बार आप कह रहे थे, इधर आए।
हाँ, ये तीसरी बार गड्ढा हुआ है।
ए, क्या तीसरी बार मतलब?
हाँ हाँ, ऐसे जैसे बड़े बड़े गड्ढे हैं, इससे बड़े जो है यहाँ बगल में हुआ था।
अच्छा, ऐसे ही कहीं ना कहीं देखा जाती है एक रहस्य है, रहस्यमयी तरीके से जिस तरह से गड्ढा यहाँ पर हुआ है, है ना?
हाँ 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 हाँ, तीन गड्ढे हो चुके हैं।
इससे पहले भी तीन गड्ढे हो चुके हैं, तो किससे जोड़कर देखते हैं आप? क्या लगता है कि वो माल ओल वाला गड्ढा तो नहीं है?
हम मालूम नहीं है माल वाला है,
क्या हो सकता है इसमें?
बहुत बड़े बड़े गड्ढे थे ही कहेंगे हम। हाँ,
अच्छा, इसके पहले का कुछ इतिहास इसका मिलता है क्या? यहाँ पर कोई गांव हुआ करता था इससे पहले?
गाँव तो रह भाई,
इधर आए, इधर आए। हाँ, क्या बता रहे चाचा?
पहले यहाँ पे गांव रहा ना, हाँ, तो बाजार यहाँ लागत रहा।
अच्छा अच्छा, लगभग कितने साल पहले?
अरे कम से कम ही हमारे ख्याल है,
हम लोग
दो सौ तीन सौ साल,
अरे
हम लोग रह नहीं, मैं समझ लो।
दो तीन सौ साल पहले।
हाँ हाँ, और उसके बाद कि वही यहाँ से बाजार लागत रहा।
हाँ ठीक, हाँ
हाँ, अब सब यहाँ वही गए, तब यहाँ हम लोग जाते बनवावा घर द्वार।
हाँ।
अब बनवाए के बाद ऑटोमेटिक अपने से पूरा एक ही जमीन बैठा जात बाटे।
तो कहीं ना कहीं जैसा ऐसा तो नहीं हो सकता कि हो सकता है उस समय के यहाँ पर कुआं वगैरह या फिर ऐसा कुछ रहा।
कुआं नहीं है।
हाँ,
अरे यहाँ एक यहाँ है, एक वहाँ है, एक वहाँ है, तो कुआं कहाँ है कि लग, लगे लगे कहाँ कुआं रहे।
तो ये क्या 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 हो सकता है? कुछ
अब इसमें
किससे जोड़कर देखा जा सकता है?
अब इसे कहाँ बतावा जाए।
बड़ी रहस्यमयी बात है। लोग बाग जो है सोचने पर मजबूर हैं कि दरअसल ये क्या है। ए, अपने छायाकार से कहेंगे थोड़ा सा आगे आएँ और अवलोकन करवाएं। दोस्तों, जब मैं यहाँ पर आया तो देखा कि काफ़ी बड़ा गड्ढा है। लोगों ने बताया कि इन लोगों ने इसमें कुछ मिट्टी भी जो है गिराई है। ये एक चाचा है, ये नीचे उतर रहे हैं, ये आप देख लीजिए, ये नीचे उतर रहे हैं। आगे आ जाएं, आगे आ जाएं, छायाकार से कहेंगे थोड़ा सा आगे आएं। ये चाचा जा रहे हैं, इनके बाद इनके बाद जो है हम जाएंगे और हम जाकर नीचे आप लोगों को दिखाने का काम करेंगे कि दरअसल क्या रहस्य है, ये गड्ढा इतना बड़ा है या फिर इससे बड़ा भी ये है।
ए दीवार, ए मोनू मोनू ए मोनू हट जाए, दीवार में सपोर्ट।
उधर से हट जा, चलिए, शोर न करिए, शोर न करिए, शोर न करिए। क्या चाचा आप गए नीचे, क्या देखा आपने?
चारों तरफ से गहरा है, गहरा हुआ है।
चारों तरफ से आप गए नीचे?
हाँ, नहीं नीचे उतरे थे अभी।
अच्छा चलिए ठीक है, हम चलते हैं, हम चलकर दिखाते हैं आप लोगों को कि दरअसल ये रहस्य क्या है, कैसे यह गड्ढा हुआ, किस रहस्यमयी तरीके से गड्ढा हुआ है।
हम्म चार।
और आगे नीचे चलने के बाद देखते हैं क्या कुछ देखने को मिलता है, आप लोगों को दिखाते हैं। आइए चलते हैं और नीचे चलने के बाद आप लोगों से मिलते हैं कि क्या कुछ है इस गड्ढे में।
तो ये देख लीजिए, ये इसी गांव के एक स्थानीय शख्स हैं जो अभी नीचे उतर चुके हैं और हम भी चलेंगे। हाँ, हम भी चलेंगे नीचे और नीचे चलकर देखेंगे। और तो आइए दोस्तों, अब हम चलते हैं नीचे और बड़ी सावधानी पूर्वक हम नीचे चलेंगे और बड़ी सावधानी पूर्वक नीचे चलेंगे। और हमने सीढ़ी मंगाई है और सीढ़ी के जरिए हम आप लोगों को दिखाने का काम करेंगे कि दरअसल यह गड्ढा कैसे हुआ है और इस गड्ढे का क्या रहस्य हो सकता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये पुराने अवशेष यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। ये आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं दोस्तों, यह पुराने अवशेष हैं, यानी अगर कहा जाए तो ईंटें वगैरह पुराने समय की और जो खपरैल मकान हुआ करते थे उनके खप खपरैल वगैरह हैं। और यहाँ पर आप देख पाएंगे दोस्तों, काफ़ी बड़े परिक्षेत्र में ये आप देख लीजिए ये जमींदोज हुआ है। यह आप देख पा रहे हैं दोस्तों, काफ़ी बड़े परिक्षेत्र में काफ़ी बड़े परिक्षेत्र में जमींदोज हुआ है। इस वक्त हम गड्ढे के नीचे मौजूद हैं और एक सीढ़ी के जरिए हम नीचे आए हैं और यहाँ ज़्यादा देर तक रुकना खतरे से खाली नहीं है। फिलहाल मैं आप लोगों को तस्वीरें चारों तरफ से घुमा कर दिखा दे रहा हूँ कि यही वह स्थान है जो जमींदोज हुआ है। ये आप देख पा रहे हैं, चारों तरफ से मैं आप लोगों को तस्वीरें दिखाने की कोशिश करूँगा। यह आप देख पा रहे हैं, यह इतना बड़ा परिक्षेत्र का बिल्कुल कुएं की आकार का है। और यहाँ पर इन लोगों ने, ये आप देख पा रहे हैं, इन लोगों ने करीब चार पांच ट्राली ट्रैक्टर की यानी कि मिट्टी फेंका है इन लोगों ने। और ऊपर की बात करें तो ऊपर से आप देख पाएंगे लोग बाग ऊपर से देख रहे हैं और इस वक्त हम नीचे हैं। यहाँ से तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, लोग बाग ऊपर हैं और हम नीचे हैं, यह आप देख पाएंगे। और यह काफ़ी बड़ा परिक्षेत्र है जो जमींदोज हुआ है, यह आप देख पा रहे हैं दोस्तों। और यहाँ आप ज़्यादा देर तक ठहरना किसी खतरे से खाली नहीं है। और हम चलेंगे बाहर और बाहर चलने के बाद कुछ और लोगों से बातचीत करेंगे। इधर भी देख लीजिए, यह अभी इधर गिर रहा है और इधर आप देख पाएंगे यह अभी अभी गिरने की स्थिति में है। यह आप देख पा रहे हैं दोस्तों। कुछ ऐसा है, बता दें कि यह रहस्यमयी मामला घोरपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत देवरिया नामक गांव का है। और ऊपर चलते हैं, ये देख लीजिए ये मकान है और मकान की दीवार आप देख सकते हैं, यह पूरा जमींदोज हो गया है। इधर देख लीजिए, यह अभी इधर मकान बना हुआ है और इस मकान के बिल्कुल ठीक सामने यह पूरा जमींदोज हुआ है। ये देख लीजिए आप, इस तरह से जमींदोज हुआ है, काफ़ी बड़ा गड्ढा बन गया है। और कैसे हुआ अब ये तो एक रहस्य है इसके बारे में। अब यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो बताते हैं कि यह पुराना इतिहास है। यहाँ से भी ये देख लीजिए लोग बाग इधर से झांक रहे हैं, नहीं कि एक मकान उधर भी है, एक मकान इधर भी है, दोनों तरफ से अगर देखा जाए तो बीचों बीच यह जमींदोज हुआ यह स्थान दोनों मकानों के बीच में है और यह किसी खतरे से खाली नहीं। ऊपर से देख पा रहे हैं कि लोग बाग देख रहे हैं। एक बार फिर से मैं तस्वीरें आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ से आप देख पा रहे हैं यह कुछ ऐसा है यहाँ का माहौल और बड़े डरे सहमे लोग हैं यहाँ के, क्योंकि बता रहे हैं कि ये दिन यह दिन प्रतिदिन नीचे धंसता जा रहा है।
इसमें मिट्टी बहुत फेंकाई गई है, मिट्टी इसमें बहुत फेंका गई।
लीजिए, अच्छा, तो यह देख लीजिए दोस्तों, यही है वह गड्ढा जिसके नीचे हम गए थे। इसको सीढ़ी निकाल लीजिए, ये आप देख सकते हैं। और इधर मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, ये सामने मकान है। यह मकान कभी भी जमींदोज हो सकता है। जिस तरह से यह जमीन धंस रही है, यह आप देख पा रहे हैं, इधर से ये गिर भी रही है। ये जिस तरह से ये धंस रही है, किसी भी समय यह जमींदोज हो सकता है। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो काफ़ी डरे सहमे हैं। कहीं ना कहीं लोगों में एक भय सा व्याप्त है कि जिस तरह से बिल्कुल मकान के सामने यह घटना घटित हुई है, आने वाले दिनों में हो सकता है कि मकान पर भी इसका असर पड़े और मकान जमींदोज हो जाए। तो बता दें कि ये पूरा मामला prayagraj के घूरपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत देवरिया नामक गांव का है और लोगों द्वारा ऐसा बताया जाता है कि यह पहली बार नहीं बल्कि इससे पहले भी हो चुका है और यह तीसरी बार मामला हुआ है।
तीसरी बार है,
यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे ग्रामीण यहाँ पर इकट्ठा हो गए हैं। तो अभी हम गड्ढे से बाहर आ चुके हैं और अब हमारे साथ वो दोनों मकान मालिक हैं जिनके मकानों की बिल्कुल ठीक बीचों बीच, यानी कि आधा उधर और आधा इधर, बीच की जो बाउंड्री देख रहे हैं इसके बीचों बीच जमींदोज हुई है। और अभी लोगों से बातचीत करेंगे कि दरअसल कैसा माहौल है और ये लोग क्या चाहते हैं और कभी लोगों ने देखा, बहुत सारी बातें इनसे ही जानते हैं। ये बताइए कि गड्ढा जैसी ज़मीन धंस रही है तो क्या लगता है कि आने वाले दिनों मकान भी?
हम आने दिनों मकान में गिर सकता है, हम लोग दब सकते हैं।
हाँ हाँ हाँ, मतलब निरंतर ये रुक नहीं रहा है, गिर रहा है, इस जगह धंसता जा रहा है।
हाँ, हमको हम हमको लोग को डर लग रहा है। नहीं, गिर रहा है, धसता जा रहा है।
आप क्या कहना चाहेंगे? मतलब ऐसे ही धंसता जा रहा है ये, आगे खतरा भी हो सकता है।
हाँ हाँ दस हाँ, खतरा भी हो सकता है और घर मतलब मकान गिर सकता है, लड़के बच्चे चोटा सकते हैं।
हाँ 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 हाँ। तो कहीं ना कहीं इसको मतलब इसको इस मामले को जो संज्ञान में लेते हो इस पर कोई कार्रवाई होनी चाहिए कि कम से कम इस पर ध्यान देना चाहिए।
हाँ, कार्रवाई हो, हाँ ध्यान देना चाहिए, कार्रवाई हो सकती है।
हाँ
हाँ, तीसरी तीसरी बार हो गया है, कार्रवाई हो चाहिए।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ।
ये चीज़ है।
हाँ।
चलिए ठीक है दोस्तों, बता दें कि आज हम prayagraj के घूरपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत देवरिया नामक गांव मौजूद थे, जहां पर एक बड़ा ही हैरत अंगेज और अजीबोगरीब मामला सामने आया। मकान के बिल्कुल ठीक सामने आप लोगों ने देखा किस तरह से जमींदोज हो गई है और इस हुए जमींदोज को लेकर यहाँ के जो लोग हैं और स्थानीय लोग हैं, साथ में जिनके मकान के सामने है, वो लोग काफ़ी डरे सहमे हैं। फिलहाल आप लोगों की राय क्या है, आप लोग इस घटना को किस नज़रिए से देखते हैं, कमेंट के रूप में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी दूसरी खबर में, तब तक के लिए नमस्कार।